Singer K K, comedian Raju Srivastava, अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला, इन सब की मौत जो है वो heart attack से हुई है। और देखा गया है कि पिछले कुछ सालों में जो heart attack से जो मौत हुई है उसका संख्या, उसकी संख्या काफ़ी बड़ी है। और पहले ये माना जाता, माना जाता था कि heart attack से मौत जो है एक निश्चित उम्र पार करने के बाद होती थी, लेकिन अब देखा जा रहा है कि जो 20 साल जिनकी उम्र है, 28 साल 30 साल जिनकी उम्र है, वो भी heart attack का शिकार हो रहे हैं। heart attack से कैसे बचा जाए, उसके लिए बेहतर क्या तकनीक है और क्या हम जीवन शैली अपनाकर हम heart attack से के, के शिकार होने से बच सकते हैं, इन सब को लेकर पटना में जो है कल एक बड़े स्तर पे एक बैठक का आयोजन हुआ है। एक, और इस समय इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर rajan thakur हैं, ये hearthospital के चेयरमैन हैं। आज सर पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कॉमेडियन राजू, राजू, राजू श्रीवास्तव वो जिम में थे, उनकी मौत हो गई, और कई जो नामचीन है के के सिंगर के के, उनकी मौत हो गई। ये पूरे हिंदुस्तान में इतनी तेज़ी से फैला है, सर क्या मानते हैं और आप लोग का ये प्रोग्राम है उसको लेकर इसमें क्या कहना चाहेंगे आप?
ये दोनों नामी गिरामी आदमी के के और राजू श्रीवास्तव का की मौत कार्डियक अरेस्ट से हुई है। तो जैसा कि राजू श्रीवास्तव के बारे में पता चला है कि वो दो दो बार जिम करते थे, तो इतना ज़्यादा शरीर को एग्जर्ट करना, एक्सरसाइज करना बॉडी टॉलरेट नहीं कर पाता है। खास करके कोविड के बाद आपको एक्सरसाइज भी मॉडरेशन में करना है और खान पान में तो मॉडरेशन रखना ही है। एक्सरसाइज हद से अधिक नहीं करना है कि आपको फिल्म स्टार या फैशन इंडस्ट्री की, की तरह आपको बॉडी बनाना है। आप प्रिवेंटिव चेकअप करा सकते हैं 25 साल के बाद, 30 साल के बाद, क्या चीज़ अब नॉर्मल है। लेकिन बहुत ज़्यादा आप अपना फिटनेस पर ध्यान दीजिएगा और ज़रूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज कीजिएगा तो कार्डियक अरेस्ट भी हो सकता है। और जहाँ तक केके की बात है, वो उसका फुटेज आया है कि वो जिस हॉल में अपना गाना गा रहे थे उसमें एक्सेसिव स्वेटिंग हो रहा था, तो एक्सेसिव स्वेटिंग और पानी कम पीना, ज़्यादा पसीना निकलना, तो उसके कारण भी शरीर में कुछ इम्बैलेंस हुआ होगा, कार्डियक अरेस्ट होने का ये शंका रहती है।
स्वेटिंग ज़्यादा पसीना बहना,
और शायद उसी के चलते यंग एज में, एक अर्ली फिफ्टीज़ में थे, एक फोर्टीज़ में थे, लेट फोर्टीज़ में थे। तो और प्रिवेंटिव चेकअप की कमी, उनमें कुछ ना कुछ साइलेंट हार्ट की बीमारी या एंजाइना कुछ ना कुछ होगा जिसके लिए शायद वो दवा नहीं खाते हों, may be blood pressure, may be diabetes. और ज़रूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज करना भी आजकल कई फॉरेन स्टडीज़ और इंडियन स्टडीज़ में आया है कि कोविड के बाद उतना ही एक्सरसाइज करें जो शरीर टॉलरेट कर सके, ज़रूरत से ज़्यादा एग्जर्ट नहीं करना है।
हमारे दर्शक ये जानना चाहते हैं कि जो नई पीढ़ी है जिसके पास समय बहुत कम है आजकल, साधारण से आसान से सी भाषा में हम ये जानना चाहेंगे कि वो क्या करे क्या ना करे।
देखिए, बाहर जाने में यदि शहर में आपको दिक्कत होती है, मैदान में नहीं जा सकते हैं, मैदान में जाके टहलना ठंड सीज़न के बाद आधा घंटा चालीस मिनट वीक में फाइव डेज अ वीक सबसे अच्छा होता है। लेकिन यदि घर बाहर नहीं जा सकते हैं तो घर में ही आप योगा कीजिए आधा घंटा पैंतीस मिनट। तरह तरह के योगा हैं, टीवी पर देता है या कोई छोटी सी पुस्तिका देख के आप तरह तरह का योगा कीजिए आधे घंटे फाइव डेज अ वीक, तो उससे काफ़ी पसीना निकलेगा, शरीर का मेटाबॉलिज्म ठीक होगा और बहुत से बॉर्डर लाइन डायबिटीज़, हाइपरटेंशन हो सकता है नॉर्मल हो जाए। और इससे और खान पान में काफ़ी संयम बढ़ जी।
जंक फूड जो है उसका कितना योगदान है?
जंक फूड का बहुत योगदान है, जैसे चाउमीन, मैगी और ये सब, ये सबसे असमय ब्लड प्रेशर की बीमारी होती है।
सर एक चीज़ मैं थोड़ा माफ़ करेंगे, मैं रुकना चाहूँगा। आजकल देखा जाता है कि रेस्टोरेंट में लोग गर्मी शुरुआत नहीं हुई कि जंक फूड के साथ कोल्ड ड्रिंक्स है, मैं ब्रांड का नाम नहीं लेना चाहूँगा, वो दोनों का सेवन बहुत फ्रिक्वेंटली करते हैं, क्या इससे भी कुछ असर पड़ता है क्या?
देखिए, बिल्कुल, जंक फूड और कोल्ड ड्रिंक्स यदि आप डेली खाते हैं तो चांसेस है कि चार महीना पाँच महीना में आपको ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ होने का खतरा डबल हो जाता है। आप कोल्ड ड्रिंक वीक में एक आध दो बार लिए तो वो टॉलरेट करेगा, उससे डायबिटीज़ नहीं होगा। लेकिन यदि आप डेली चाउमीन और मैगी और कोल्ड ड्रिंक दो बार पीते हैं तो मान के चलिए कि पाँच से छः महीना में चाहे डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर या दोनों हो जाएगा। और खान पान में संयमता, कम नमक, कम मीठा, एक्सरसाइज, सब्सटेंस अब्यूज़ मतलब जैसे सिगरेट, टू मच अल्कोहल, नशा करना, ये सब हार्ट के हेल्थ के लिए काफ़ी घातक है।
सर पहले हमें याद है कि 95 के पहले जो खुला नमक बिकता था, उसके बाद पैकेट में नमक आने लगा। आज हर कंपनियां जो है वो पैकेट वाले नमक बनाते हैं। हमने सुना है कि जो सेंधा नमक का जो इस्तेमाल है उससे शायद कोई असर बढ़िया रहता है, क्या ये सही है क्या, इसमें सच्चाई है क्या?
हाँ, डॉक्टर लोग बोलते हैं कि सेंधा नमक शरीर के लिए लाभकारी होता है, लेकिन आप नॉर्मल नमक, उजला नमक भी खाते हैं तो कम नमक बना के सब्जी दाल खाइए जो कि इक्वली टेस्टी होता है। ज़्यादा नमक हमेशा से शरीर के लिए घातक होता है। और ये माना गया है कि यूरोपियन और अमेरिकन से इंडिया में 10 साल पहले, 10-15 साल पहले ही हार्ट की बीमारी, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, एंजाइना ये हो जाता है। 40-35, हमारे यहाँ तो 25-30 साल के पेशेंट का heart attack होके आया है। डॉक्टर आशीष, विनीत, अभिनव, इन लोग प्राइमरी एंजियोप्लास्टी किए हैं, तो ये पाया गया है। तो ये चौंकाने वाली बात है और चिंता वाली बात है।
डॉक्टर राजन, एक आखिरी सवाल ये है कि कल जो पटना Heart Summit है इसमें क्या होगा, किन विषयों पे चर्चा होगी और ये किस तरीके से बिहार के लोगों के लिए लाभदायक होगी?
देखिए, इसमें ज्ञान का आदान प्रदान होगा और कई top topic, cardiac arrest, heart attack, लेटेस्ट जो कॉम्प्लिकेटेड पीटीसीए होता है, मान लीजिए कोई पेशेंट है जो कि बाईपास सर्जरी के नाम से ही डर जाते हैं कि आठ दिन दस दिन रहना पड़ेगा, सात दिन रहना पड़ेगा, पैर का नस काट के ये होता है। तो हमारे यहाँ डॉक्टर आशीष, डॉक्टर विनीत, इन लोग ये रोटा और सीटीओ विधि से एंजियोप्लास्टी एक्सट्रीमली कॉम्प्लिकेटेड पीटीसीए जिसमें कैल्शियम जम जाता है आर्टरी में, तो वैसे इन लोग हायर सेंटर में ट्रेंड होके वैसे पेशेंट का भी पीटीसीए करते हैं, जिसके लिए स्पेशल कैथेटर और ये सब डिस्पोजेबल आता है। तो वैसे पेशेंट का भी यदि पीटीसीए हमारे यहाँ सक्सेसफुल हो रहा है, जो कि बिहार में शायद ही कहीं होता हो, तो वैसे पेशेंट पीटीसीए करा के दो से तीन दिन में डिस्चार्ज हो जाते हैं। बाईपास में पेशेंट आठ से नौ दिन लग जाता है भर्ती होना, फिर बाईपास कराना, और बहुत पेशेंट बाईपास के नाम से घबराते हैं।
हमसे बात करने के लिए शुक्रिया।
Thank you.
तो ये हमारे साथ डॉक्टर rajanthakur हैं, चेयरमैन hearthospital के हैं। अब पिछले क-, कुछ सालों में जैसे जैसे देश ने तरक्की की है, लोग जैसे जैसे व्यस्त होते जा रहे हैं, ये देखा गया है कि heart attack की जो समस्या है वो हर घर में है और दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से लोगों की मौत हो रही है। लेकिन आपको चिंतित, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पटना में भी डॉक्टर की एक लंबी चौड़ी टीम है, विशेषज्ञ की टीम है, जो अगर इनकेस अगर दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से अगर heart attack का कोई मरीज आपके यहाँ पे है तो उसके बेहतरीन इलाज के लिए पटना में अनेकों डॉक्टर मौजूद हैं और उन्हीं डॉक्टरों में से जो एक अग्रिम पंक्ति में जो शामिल है वो डॉक्टर, अ, rajan thakur हैं। और कल पटना में जो पटना Heart Summit है, इसका, अ, आयोजन इसी उद्देश्य से किया गया है ताकि heart attack से आपको घबराना नहीं है, आपको सफिशिएंट टिप्स दिया, दिए जाएंगे, आपको ये तरीका बताया जाएगा कि कैसे उससे हम बच सकते हैं। कैमरा पर्सन मोहम्मद फिरोज के साथ प्रीतम कुमार, kashish news, Patna.